मैंने यह लेक्चर रिकॉर्ड किया हुआ है, 15 से 20 मिनिट का है सिरफ, अगर हम सलेबस से हलका सा भी थोड़ा सा भी बाहर गए, तो उन चीजों को हम कवर कर सकते हैं, और वो जो एक्स्ट्रा पॉइंट होंगे, उनको कोशन्स की फॉर्म में आपको एक्स्प्रेंड करूंग सबसे पहले टेक्स्ट्रामी कैटेगरी खतम कराई जाएगी, उसका NCRT बूस्टर पूरा सॉल कराए जाएगा, उसके बाद लिविंग वर्ल्ड के कोशन्स कराए जाएंगे, तो लिविंग वर्ल्ड के जो कोशन्स कराए जाने वाले हैं, उसकी PPT आपको एक दिन पहले ही एडवांस में दे दी गई थी, ताकि आप घर से भी कुछ कर कर आएं, है ना, कोशन्स सेल साइकल और सेल डिवीजन के 52 से 53 कोशन्स पैंडिंग थे, उनमें से भी मैं 35 से 40 कोशन्स आपके करा दूँगा, उसके बाद इसके अंदर एक छोटा सा टॉपिक है, कैरेक्टरिस् तो हमें living के बारे में जानना है, बट बहुत detail में नहीं जानना है, ठीक, जैसे पहले पढ़ाया जाता था, growth पूरा detail में, reproduction पूरा detail में, metabolism पूरा detail में, consciousness पूरा detail में, पढ़ाऊंगा अभी भी चारों चीज, बट उतना detail में नहीं जाएंगे, ठीक, और ये आपका 15 से 20 मिन का होगा, जिसको मैं recorded form में आपको provide करा दूँगा, ठीक है, मैंने ये lecture record किया हुआ है, 15 से 20 मिनिट का है सिरफ, ठीक, तो हमारा जो main मुद्दा रहेगा, वो यहाँ पर रहेगा, और एक चीज में आपको फिर repeat कर देता हूँ, मैंने बार बार आपको बोला है, जब हमारा syllabus खतम हो जाएगा, तो मैं आपको हर chapter पर 30 से 35 मिनिट का lecture लूँगा, ठीक, जिसमें मैं उन बातों पर focus करूँगा, जो हमारे syllabus वे नहीं है, बट अगर हम syllabus से हलका सा भी, थोड़ा सा भी बाहर गए, तो उन चीजों को हम cover कर सकते हैं, तो वो जो lectures होंगे, उनको मैं अलग न mix नहीं कर रहा हूँ, मैं एकदम crystal clear लेके चल रहा हूँ, आपको मालूम है, मैं तरीके से systematic way में चीजों को deal करता हूँ, आप सोचें, वो भी पता चल जाए, ये भी पता चल जाए, ये भी पता चल जाए, ऐसा नहीं होता है, पहले हमारी जो पढ़ाई होगी, वो बिलकुल NCRT based होगी, हम NCRT based के बाद आपका 11, 12 खतम करेंगे, उसके बाद हर chapter में मैं 25 से 30 या 35 मिनट का एक lecture ले लूँगा, और वो जो extra point होँगे, उनको questions की form में आपको explain करूँगा, theory की form में नहीं, questions की form में explain करूँगा, ठीक, तो यहां की picture आपको clear है, आपको revision lecture भी provide कर रहा हू आपको कभी cell the unit of life revise करना हो, तो आप मेरे सारे revision lecture देख लीजेगा, 45 मिनट में पूरा revision complete हो जाएगा, और अगर आपने उन revision lecture को 2x पे देख लिया, तो 30 मिनट में पूरा revision खतम हो जाएगा, cell cycle का revision करना हो, सीधा जाके मेरे revision lecture देखिएगा, आपका पूरा का पूरा 30 मिनट क अंदर revision complete हो जाएगा, तो इन revision lecture की कितनी कीमत है, यह आप से जादा मैं समझता हूँ, आप से जादा मैं समझता हूँ, तो जब बीज लगाया जाता है, तो उसी time full की कामना नहीं की जाती, लेकिन आपको खुद पता चलेगा कि उन revision lecture की कितनी कीमत है, आप में से कुछ student उ मेरी ही आवाज में, full detail में जब आप revision कर पाओगे, तो आप याद करोगे कि हाँ भाई, इनकी कितनी कीमत है, तो बच्चों, यह मुझे आप से बात करनी थी, और मैंने अपनी बात खतम कर लिए।